जैहिन सभी को नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल क्लासिकल जी के ट्रिक पर दोस्तों टोक्यो ओलम्पिक 2020 जो की कोरोना के कारण इस्तगीत कर दिया गया था उसका 2021 में टोक्यो जापान में 23 जुलाई 2021 से 8 अगस 2021 तक आईजन किया जा रहा है दोस्तों दूसरे ही दिन टोक्यो ओलम्पिक में भारत को बहुत बड़ी सपलता मिली है मनिपूर की रहने वाली मीरावाई चानू ने वेट लिप्टिंग 48 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक हासिल किया है और पूरे विश्व में भारत का नाम रोशन किया है तो चलिए देखते हैं complete detail Tokyo ओलमपिक 2021 के बारे में इससे पहले जो भी हमारे चैनल पर नए है करपिया चैनल को लाइक,share और सबस्क्राइब करें तो चलिए फैंस देखते हैं complete detail Tokyo Olympic 2021 के बारे में दोस्तों Tokyo Olympic 2021 का आयोजन 32 ग्रिस्म कालिन Olympic का आयोजन Tokyo Japan में 23 जुलाई से 8 अगस 2021 तक आयोजित किया जारा है जी हाँ दोस्तों इस बार 32 ग्रिस्म कालिन Olympic आप सभी को पता है Tokyo Japan में इसका आयोजन किया जारा है दोस्तों इससे पहले भी जापान में 1964 में Olympic खेलो का आयोजन किया जा चुका है दोस्तों Olympic खेलो के सुबंकर से सम्मंदीत हमेशा एक्जाम में क्यूशन पूछा जाता है तो दोस्तों इस बार Olympic 2021 खेलो का सुबंकर मेराई तोवा रखा गया है जिहां दोस्तों मिराईतोवा इस सब्सकों आपको याद रखना है olampic 2011 के लोग का सुबंघ कर मीराई तवा है दोस्तों olampic 2021 का आधर्षवाक के United by Emotions जी हाँ दोस्तों कभी-कभी आधर्षवाक के से भी चुशन पूछा जाता है olampic 2020 का आधर्षवाक के United by Emotions है दोस्तों olampic में धोजवाक भारतिय धोजवाक से समन्दित एक्जामे क्यूशन पूछे जाते हैं तो इस बार उलंपिक 2021 में उद्गाटन समारों में भारत्य दोजवाग MC मेरिकॉम और मनप्री सिंग जी हाँ दोस्तों दोनों ने सयूग्त रूप से चेन किया गया था दोनों का MC मेरिकॉम और मनप्री सिंग का सियुक्त रूप से चैन किया गया था दोस्तों MC मेरिकों मुक्केबाज है और मनप्री सिंग भारते होक की टीम के कपतान है। दोस्तों यदि ओलंपिक 2021 में समापन समारों में यदि हम बात करें दोजवाग की तो समापन समारों में दोजवाग बजरंग पूनिया पहलवान जी हां दोस्तों समापन समारों में बजरंग पूनिया पहलवान को चुना गया है दोजवाग के लिए दोस्तों आगे हम है दोस्तों टोक्यो उलंपिक में भारत की तरफ से 208 सदसे दल भाग ले रहा है जिसमें 119 खिलाडियों का चैन किया गया है जिन में 119 खिलाडियों की हम बात करें तो 67 पुरुष खिलाडी है और 52 मैला खिलाडी है जो की 85 पदक इस प्रदाओं में चुनोती पेस कर रहे हैं और 8 अगस तक पेस करेंगे जिहां दोस्तों 23 जुलाई 2021 से 8 अगस 2021 तक चुनोती पेस करेंगे चले फैंस देख लेते हैं नेक्स्ट दोस्तों टोक्यो उलंपिक में इस बार 5 नए गेम्स को सामिल किया गया है इसमें सर्फिंग, स्केट बोर्डिंग, स्पोर्स क्लाइमिं कराटे और बेसबोल जी हां दोस्तों 13 साल बाद में ओलंपिक खेलों में बेसबोल की वापसी हुई है यहां से एक्जाम में क्यूशन पूचा जा सकता है कि टोक्यो उलंपिक 2021 में कौन जे खेल को 13 साल बाद में सामिल किया गया है तो दोस्तों इसका सही उतर होगा आप ब कराटे जेहां दोस्तों इन चारों को टोक्यो उलंपिक में सामिल किया गया है चले फेंस देख लेते हैं next दोस्तों कल ही उलंपिक 2021 में टोक्यो ओलम्पिक 2021 में मीरा बाई चानू ने वेट लिप्टिंग में सिल्वर पदक जीता है, जिहां दोस्तों आप सभी को पता है, टोक्यो ओलम्पिक 2021 में मीरा बाई चानू ने वेट लिप्टिंग में सिल्वर पदक जीत कर इतियास रचा है, यह वेट लिप्टिंग के 125 125 साल के ओलंपिक इत्यास में भारत का पहला सिल्वर मेडल है जी हाँ दोस्तों 125 साल के ओलंपिक और 125 साल के उलंपिक इतियास में भारत का पहला सिलवर मेडल मीरा वाय चानू ने जिता है। दोस्तों, वेट लिप्टिंग के पुरुस वर्ग में अभी तक कोई मेडल नहीं मिला है। मईला वर्ग में वर्ष 2000 में भारत की कंडा मलेश्वरी ने ब्रॉंज मेडल जीता था और अब ओलमपीक 2021 टोक्यो ओलमपीक 2021 में मीरवाई चानू ने मेडल जीता है चलिए देख लेते हैं दोस्तों टोक्यो ओलमपीक 2021 में चीन की जुही ने 210 किलो वजन उठाकर गोल्ड मेडल जीता है उसके बाद दूसरे इस्तान पर मीरवाई चानू ने 202 किलो वजन उठाकर रजत पदक जीता है और इंडोनेसिया की एसाव इंडी केतिग पदक जीता हैं दोस्तों मीरवाई चानू का पूरा नाम साइक हो मीरवाई चानू है मीरवाई चानू का जनम इमफाल मनिपूर 8 अगस्त 1994 को हुआ दूस्तों, टोक्यो ऐ armpit 2021 में Жिलवर मेडल जीत कर वيرة मेडल जीतने वाली दूसरी महीला खिलाडी बन गई है, जिहाँ, थोस्तों, एकजाम में कुछन को घूमा के पूछा जा सकता है, दूसरी महीला खिलाडी बन गई हैं, टोक्यो ऐ 京 retro शुबल कौमनवल्थ गेम्स 2018 में मीरा वाय चानू ने 48 kg वर्ग में गोल्ड डिता है इसके लावा वैट लिप्रिटिंग चेम्पेंशिप 2018 2018 किलो ग्राम वर्ग में गोल्ड डिता है इसके अलावा मीरवाई चानू ने थाइलेंड में आय जित हुई EG80 Cup जिहां दोस्तों थाइलेंड में आय जित EG80 Cup 2019 में स्वन पदक जिता है दोस्तों इने पदम स्रीय वाड से 2018 में समानित किया गया है आप सभी को पता है मीरावाई चानु को पदम स्रीय वाड से 2018 में समानित किया जा चुका है इसके अलावा राजी वांदी खेलतन प्रुसकार से भी 2018 में मीरावाई चानु को समानित किया गया है जिहां दोस्तों इ इनों ने इतियास रचा है तो इनसे समंदीत एक्जाम में कहीं से भी क्यूशन पूचा जा सकता है आप को इनके बारे में कंप्ली डिटेल पता होनी चाहिए चलिए फैंस अब जैसे जैसे आगे-आगे ओलंपिक में अपडेट आती रहेगी वैसे हम वीडियो अपलोड करते से इस से समंदीत दूशन को देखेंगे दोस्तों ओलंपिक सिटेटिक जीखे से समंदित ओलंपिक खेलों में हमेशा क्यूशन यां तो उलम्पिक खेलो की शुरुवात कभ हुई थी तो दोस्तों इसका सई उतर होगा 6 अपरेल 1816 जिहां दोस्तों ओलम्पिक केलो की शुरुवात 6 अपरेल 1816 में हुई थी दोस्तों महिलाओं को पहली बार ओलम्पिक खेलों में 1900 में सामिल किया गया था जिसका आयोजन पेरिस फ्रांस में किया गया था जी हाँ दोस्तों यह क्यूशन पुछा गया है कि महिलाओं को ओलम्पिक में कौन से ओलम्पिक में सामिल किया गया था तो दोस्तों ओलंपिक 1900 में पेरिस फ्रांस में जो ओलंपिक हुआ था, वहाँ पे महिलाओं को पहली बार सामिल किया गया था, चलिए फ्रेंस देख लेते हैं, नेक्स्ट क्यूशन, क्यूशन नमबर टू, पहला ओलंपिक खेल काईजन कहां हुआ था, तो दोस्तों इसका 1960 में रो मिटली में हुआ था, जिहां दोस्तों, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, सिटकालिन ओलंपिक काईजन 1924 में फ्रांस में हुआ था, और पैरा ओलंपिक काईजन 1960 में रो मिटली में हुआ था, चलिए फैंस देख लेते हैं, नेक्स्ट क्यूशन, 2014 Excuseby में हुआ था, दोस्तों ओलंपिक, Next Q сейчас हम देखें, ओलंपिक दोज के पाँच जो चक्र हैं, और किसका पृतीग है, जिहां दोस्तों, इह कि उसे ने एक्जाम में पूचा हुआ है, और पीला चक्र एशिया महादीप को दर्चाता है, जिहां दोस्तों यहां पे प्रें निला चकर यूरोप को दर्शाता है काला चकर की एदियम बात करें तो अपरिका महादीब को दर्शाता है हरा चकर ओस्टेलिया महादीब को दर्शाता है और लाल चकर उत्र एवं दक्षने अमरीका महादीब को दर्शाता है जी हां दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए निला चकर यूरोप महादीब को, पीला चकर एशिया महादीब को, काला चकर एपरिका महादीब को, हरा चकर उस्टेलिया महादीब को, और लाल चकर उत्री एवं धक्षनी अमरीका महादीब को दर्शाता है, चलते हैं नेक्स्ट क्यूशन, क्यूशन नमर फाइब की तरफ, Q5 है Olympic Halo का आदर्स वाक्य क्या है जिहां दोस्तों आपको बताना है Olympic Halo का आदर्स वाक्य क्या है तो दोस्तों इसका सही उतर होगा CTS, RTS और KTS जिहां दोस्तों CTS, RTS और KTS तो इसका हिंदी में यदि हम देखें तो इसका तेज, उचा और बलवान जिहां दोस्तों Olympic Halo का आदर्स तेज, उचा और बलवान है चलिए फेंड चलते है Q6 की तरफ Q6 है एक ही Olympic में सरवादीक सोन पदक जीतने वाले खिलाडी कौन है तो दोस्तों आप सभी को पता है इसका सही उतर होगा Michael Phillips जिहां दोस्तों Michael Phillips एक Olympic में सरवादीक सोन पदक जीतने वाले खिलाडी है चलिए फेंड चलते है Q7 की तरफ Q7 है भारत की और से Olympic Halo में भाग लेने वाले परतम खिलाडी कौन थे जी हां दोस्तों भारत की तरफ से Olympic Halo में भाग लेने वाले परतम खिलाडी Norman Pizar जो कि एक एंग्लो इंडियन थे, इन्होंने भारत की तरफ से सबसे पहले ओल्मपीखेलों में भाग लिया था, चले हैं चलते हैं नेक्ट कुछन, क्यूशन नमर 8 की तरफ, क्यूशन नमर 8 है, ओल्मपीखेलों में भाग लेने वाले परतम भारतीय मैईला खिलाडी कोन है, जिहां दोस्तों परतम भारतिय मैला खिलाडी के बारे में पूछा गया है ओलंपिक केलों में भाग लेने वाले परतम भारतिय मैला खिलाडी कौन है तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा मेरी लिला राओ जिहां दोस्तों मेरी लिला राओ भारत की तरब से परतम भारतिय मैल लगातार दो पदक जीतने वाले भारते खिलाडी कौन है तो दोस्तों इसका सही उतर होगा सुशिल कुमार जी हां दोस्तों यह सवी स्टेटिक जी के समंदीत क्यूष्ण है और एक्जाम में पूछे जाते हैं तेखते हैं आज का लास्ट तैन परतम भारते खिलाडी जिनोंने ओलम्पिक में स्वन्पदक जीता वो कौन है जिहां दोस्तों परतम भारते के लाड़ी जिनोंने ओलम्पिक में स्वन्पदक जीता है तो दोस्तों आप सभी को पता है इसका सही उतर होगा अभिनाव बिंदरा जिहां दोस्तों इसका सही उतर होगा अभिनाव बिं झाले वाले!